क्या बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भारत रत्न मिलेगा? आखिर क्यों जेडीयू नेताओं ने उठाई नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग? ये सवाल इसलिए क्योंकि बिहार के सियासत में इस वक्त एक नए मुद्दे की एंट्री हो गई है और इसी मुद्दे ने बिहार की राजनीति का पारा बढ़ा दिया है, जिसके बाद जबरदस्त तरीके से वार पलटवार शुरू हो गए हैं। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि आखिर क्यों नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग के बाद बिहार की राजनीति का पारा हाई हो गया है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह और आप देख रहे हैं Capital TV Bihar की स्पेशल स्टोरी।
क्यों नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की उठी मांग? क्या नए मुद्दे से कमजोर हो जाएगी नीतीश की साख?
बिहार की राजनीति में पोस्टर वॉर खूब देखने को मिलता है। इस बार भी कुछ पोस्टरों ने बिहार में सियासी माहौल गर्म कर दिया है। दरअसल Janata Dal United Bihar राज्य कार्यकारिणी की बैठक से पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग उठी है। राजधानी Patna में जगह-जगह होर्डिंग लगाकर यह मांग उठाई गई है। होर्डिंग जदयू महासचिव Chhotu Singh की तरफ से लगाए गए हैं। इस पर सियासत भी शुरू हो गई। बिहार के मुख्यमंत्री और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग करने के साथ ही नए मुद्दे को बिहार में ला दिया गया है। दरअसल Patna में सीएम हाउस और जदयू कार्यालय के बीच में इसका बड़ा सा पोस्टर लगाया गया है। पोस्टर के जरिए जदयू के एक नेता ने अपनी यह मांग भारत सरकार के सामने रखी है। एक तरफ जदयू की बैठक में राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव के लिए जीत का मंत्र पार्टी को देने जा रहे हैं। पार्टी के बिहार प्रदेश महासचिव Chhotu Singh ने ये पोस्टर लगवाया है, जिसमें लिखा गया है कि प्रख्यात समाजवादी और बिहार के विकास पुरुष माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भारत रत्न दिया जाए। पार्टी ने इसके जरिए बड़ी मांग कर दी है। Patna की सड़कों पर लगाए गए ये पोस्टर सुर्खियों में बने हुए हैं, जिसमें नीतीश कुमार का बड़ा सा फोटो लगाकर भारत रत्न देने की मांग की गई है। जदयू की नई प्रदेश कार्यकारिणी की पहली बैठक हो रही है। उससे पहले महासचिव Chhotu Singh की तरफ से नई सियासी चाल चल दी गई है। पार्टी के प्रदेश महासचिव की Patna में कई स्थानों पर नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग वाला पोस्टर लगवाया गया है। हालांकि यह चर्चा है, अब तक जदयू अन्य महापुरुषों को भारत रत्न देने की मांग उठाती रही है, लेकिन अब की बार पार्टी महासचिव की तरफ से अपने ही नेता को यह बड़ा सम्मान देने की बात कही जा रही है और ये मांग उठा दी गई है। Chhotu Singh ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के देश का बड़ा समाजवादी नेता बताया है और बिहार का विकास पुरुष करार दिया है।
देखना अहम होगा कि इस पर कार्यकारिणी की बैठक में कोई चर्चा होती है या फिर पोस्टर तक ही बात रह जाती है। वहीं इस मांग को लेकर सियासी बयानबाजी भी जमकर हो रही है। विपक्षी राष्ट्रीय जनता दल यानी कि आरजेडी ने इसका विरोध शुरू कर दिया है और विरोध में बयान भी दिया है। पार्टी के प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने कहा है कि यह दबाव की राजनीति है। दरअसल बीजेपी और जेडीयू के बीच गुप्त डील हुई है। उन्होंने कार्यकारिणी की महत्वपूर्ण बैठक में मोदी सरकार में मंत्री ललन सिंह की गैर मौजूदगी पर भी सवाल उठा दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक शक्ति सिंह यादव ने कहा कि
बीजेपी और जदयू के बीच कुर्सी की डील हुई थी। इसके तहत छह माह में सत्ता का हस्तांतरण करना था, लेकिन जदयू कुर्सी नहीं छोड़ रही है। ऐसे में दबाव बनाने के लिए ये काम किया जा रहा है। कुछ बिचौलिए हैं जो बेचैन हैं। गुप्त रूप से भारत रत्न दो सत्ता ले लो का खेल चल रहा है। बिहार के लोग अब नीतीश कुमार से ऊब चुके हैं। ऐसे में अगली सरकार तेजस्वी यादव की बनने जा रही है।
आरजेडी के शक्ति सिंह यादव ने महाराष्ट्र में कांग्रेस के खिलाफ नरेंद्र मोदी के बयान पर कहा कि बीजेपी के गुर्गे अर्बन नक्सलवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। उनके नेता और कार्यकर्ता कभी लोगों को तलवार बांटते हैं तो कभी भाषाई आतंक फैलाने का काम करते हैं। दरअसल Patna में जेडीयू प्रदेश कार्यकारिणी से पहले Patna में पार्टी के महासचिव Chhotu Singh ने बड़े बड़े बैनर पोस्टर लगाए हैं और नीतीश कुमार को भारत रत्न देने की मांग की है। कार्यकारिणी की बैठक के बाद जदयू के वरिष्ठ नेताओं ने भी इस मांग का समर्थन किया। कार्यकारिणी राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय झा, मंत्री विजेंद्र यादव, सांसद देवेश चंद्र ठाकुर, विधायक डॉक्टर संजीव आदि ने कहा कि नीतीश कुमार इस सम्मान के हकदार हैं। Chhotu Singh ने कहा कि नीतीश कुमार को केंद्र भारत रत्न दे। उन्होंने बिहार में जो काम किया वो लैंडमार्क है। संजय झा ने कहा कि नीतीश कुमार को अवश्य भारत रत्न मिलना चाहिए। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि नीतीश कुमार भारत रत्न के हकदार हैं। सांसद देवेश चंद्र ठाकुर ने कहा कि वे इस सम्मान के योग्य भी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के महाराष्ट्र में कांग्रेस की आलोचना करने और पार्टी को अर्बन नक्सलियों के गिरोह वाले बयान पर आरजेडी प्रवक्ता ने कहा कि बीजेपी के गुर्गे अर्बन नक्सलवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। कभी वो लोगों को तलवार बांटने का काम करते हैं तो कभी भाषाई आतंक फैलाते हैं। बीजेपी पूरे देश में विचारहीन अनैतिकता को बढ़ावा देना चाहती है। बीजेपी शहरी इलाकों में अपने विचारहीन और अनैतिक लोगों को आगे करके समाज में हिंसा फैलाना चाहती है, फिर उसके नेता तलवारें बांट रहे हैं। बीजेपी के चरित्र को जनता पहचान चुकी है। प्रधानमंत्री चिल्लाते रहेंगे, लेकिन देश की जनता पर इसका कोई असर नहीं होगा। वहीं दूसरी तरफ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 5 अक्टूबर को बड़ा बयान दिया। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि Janata Dal United यानी कि जदयू से वह अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि राजद के लिए 200 से अधिक सीट जीतने की कोशिश करेंगे।
जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष संजय कुमार झा ने पार्टी की राज्य कार्यकारिणी की बैठक में नीतीश कुमार द्वारा दिए गए 45 मिनट के भाषण की जानकारी मीडिया को देते हुए इस बात की जानकारी भी साझा की। संजय कुमार झा ने कहा कि सीएम नीतीश कुमार अपनी पार्टी कार्यकर्ताओं से लोगों तक पहुंचने और सरकार द्वारा किए गए अच्छे कामों को बताने की अपील कर रहे हैं। झा ने कहा कि उन्होंने कार्यकर्ताओं को याद दिलाया कि राजद ने 2010 में दो में से 206 सीटें जीती थी और 2025 के लिए 220 का लक्ष्य दिया गया है।
2010 के विधानसभा चुनाव में जदयू ने 115 सीटें जीती थी, जबकि भाजपा ने इक्यानवे सीटें जीती थी, जो दोनों दलों का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था। नीतीश कुमार हाल ही के लोकसभा चुनाव में राजद के प्रदर्शन से उत्साहित हैं। इस चुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाले गठबंधन ने राज्य की 40 में से 30 सीटें हासिल की।
इतना ही नहीं, राज्यसभा सदस्य संजय झा ने कहा कि सीएम नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को बिहार को विशेष वित्तीय दर्जा देने के लिए धन्यवाद ज्ञापित किया, जिसकी मांग सरकार द्वारा विशेष राज्य का दर्जा देना संभव नहीं होने की स्थिति में की गई थी। संजय झा का संबंध बाढ़ प्रभावित मिथिला क्षेत्र से है। वह कई सालों तक राज्य मंत्रिमंडल में जल संसाधन विकास मंत्री रहे हैं। उन्होंने हाल ही में नेपाल द्वारा लाखों क्यूसेक पानी छोड़े जाने के जलमग्न हुए क्षेत्रों में चलाए जा रहे चलाए जा रहे राहत कार्यों के लिए अपने राजनीतिक मार्गदर्शक नीतीश कुमार की खूब प्रशंसा की है। झा ने कहा कि सामुदायिक रसोई स्थापित की गई है, जहां बाढ़ प्रभावित लोगों को चावल, दाल और सब्जी परोसी जा रही है। यह उन दिनों की तुलना में बहुत बड़ा सुधार है जब उन्हें गुड़ और चने पर ही संतोष करना पड़ता था। नीतीश कुमार को भारत रत्न दिए जाने की मांग करते रहे पोस्टर के बारे में पूछे गए सवाल पर झा ने कहा कि मैं इस बारे में नहीं जानता, लेकिन अगर हमारे नेता को ऐसा सम्मान दिया जाता है तो यह बिहार के लिए गौरव की बात होगी। यह उन्हीं की देन है कि बिहार शब्द को अब गाली के रूप में नहीं देखा जाता है। उन्हें देखकर हमें इस बात का अंदाजा हो जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जैसे महान ऐतिहासिक व्यक्ति कैसे रहे होंगे। यानी कुल मिलाकर बिहार की सियासत में एक बार फिर से पोस्टर पॉलिटिक्स शुरू हो गई है, जिससे सियासत का पारा भी हाई हो गया है। अब देखना होगा कि जब नीतीश कुमार बीजेपी के साथ बिहार की सत्ता में काबिज हैं, तो ऐसे में अगर उनको भारत रत्न दिए जाने की मांग उठ रही है तो क्या उन्हें भारत रत्न दिया जाएगा या नहीं? आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।